Hello everyone, I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी लोगों को बहुत लंबे समय से केवीएस में भर्ती का जो है इंतज़ार था, तो केवीएस से जो है आपका टीचिंग और नॉन टीचिंग दोनों ही तरह की पोस्ट के लिए जो है नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कि आपकी केवीएस में पीजीटी के लिए जो है क्या मिनिमम क्वालिफिकेशन है, क्या जो है आपकी एज लिमिट है मैक्सिमम, और एज लिमिट में जो है क्या क्या रिलैक्सेशन है।
तो ये आपका पीजीटी का सबसे पहले एज लिमिट की बात कर लेते हैं। तो जो एज लिमिट है आपकी मैक्सिमम वो है आपकी फोर्टी ईयर, ठीक है, फोर्टी ईयर आपकी मैक्सिमम एज लिमिट है और ये कैलकुलेट होगी आपकी छब्बीस बारह दो हज़ार बाईस के हिसाब से, ठीक है। एज लिमिट फोर्टी ईयर है और इसमें आपको कैटेगरी और फीमेल के लिए जो है अलग से एज रिलैक्सेशन है, वो आप वीडियो के लास्ट में देख लेना, ठीक है। अब बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी की, क्वालिफिकेशन की। तो देखिए आपने जो है two year integrated post graduate किया हो एमएससी, ठीक है, और या फिर आपने मास्टर डिग्री की हो किसी भी यूनिवर्सिटी से और आपके जो है उसमें फिफ्टी परसेंट मार्क्स हो, ठीक है, ओवरऑल भी फिफ्टी परसेंट मार्क्स हो और जिस सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे उसमें भी फिफ्टी परसेंट मार्क्स हो, ठीक है। जैसे टीजीटी में है ओवरऑल फिफ्टी परसेंट और ओवरऑल ग्रेजुएशन में फिफ्टी परसेंट, ऐसे इसमें ओवरऑल पीजी में फिफ्टी परसेंट प्लस आपके उस सब्जेक्ट में फिफ्टी परसेंट जिसमें आपको अप्लाई करना, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आगे, थोड़ा इसमें सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के बारे में है। तो पहले आप ये देख लीजिए, इसके अलावा देखिए क्या है, ठीक है। ये तो आपका हो गया कि आपने ग्रेजुएशन किया हो, ठीक है, इसका मतलब तो सादा ग्रेजुएशन है, आपने ग्रेजुएशन किया हो और फिफ्टी परसेंट मार्क्स से, और सब्जेक्ट में भी फिफ्टी परसेंट हो ओवरऑल और ग्रेज पीजी में भी ओवरऑल फिफ्टी परसेंट हो, ठीक है। इसके अलावा आपने जो है बीएड या इसके इक्विवेलेंट आपने जो है किया हो किसी भी यूनिवर्सिटी से, ठीक है। तो इसका मतलब हो गया सेकंड आपको बीएड करना है और हिंदी और इंग्लिश की आपको नॉलेज हो, ठीक है। इसमें एक और स्पेशल नोट है कि candidates having only special BEd are not eligible for the post of PGT, ठीक है। जिन लोगों ने स्पेशल बीएड किया हुआ है वो लोग पीजीटी की पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है, ये आपको ध्यान रखनी है बात। बाकी डिजायरेबल है आपको कंप्यूटर की नॉलेज हो, आपको कोई कंप्यूटर का सर्टिफिकेट नहीं देना है, बस आपको जानकारी हो, ठीक है। अब बात कर लेते हैं थोड़ा कॉम्बिनेशन के बारे में। तो फर्स्ट है आपका पीजीटी इंग्लिश के लिए आपने इंग्लिश किया हो ग्रेजुएशन से। पीजीटी हिंदी के लिए आपने हिंदी या संस्कृत से जो है पीजी किया हो और हिंदी आपका जो है ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट रहा हो, ठीक है, हिंदी और Sanskrit with Hindi as one of the subject at graduate. तो आपने हिंदी में या संस्कृत से पीजी किया हो और आपका हिंदी जो है ग्रेजुएशन में रहा हो। पीजीटी फिजिक्स के लिए physics, electronics, applied physics, nuclear physics में से कोई भी। पीजीटी केमिस्ट्री के लिए केमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री दोनों एलिजिबल हैं। इकोनॉमिक्स के लिए economics, applied economics, business economics तीनों एलिजिबल हैं। पीजीटी कॉमर्स के लिए आप देख लेना। मैथ्स के लिए मैथमेटिक्स, अप्लाइड मैथमेटिक्स, बायोलो के लिए, बायोलॉजी के लिए botany, zoology, life science, bio science, genetics, microbiology, biotechnology, molecular biology, plant psychology, ठीक है, और ये सो आपके जो है। और इसके अलावा एक कंडीशन इसमें है कि आपने जो है बॉटनी और जूलॉजी ग्रेजुएशन लेवल पे पढ़ी हो, ठीक है, ये कंडीशन इसमें आ गई ग्रेजुएशन वाली भी कि आपने बॉटनी और जूलॉजी ग्रेजुएशन में पढ़ी हो। पीजीटी हिस्ट्री के लिए आपने हिस्ट्री रहा हो पीजी में, और पीजीटी ज्योग्राफी के लिए ज्योग्राफी रहा हो, ठीक है। इसके अलावा कंप्यूटर साइंस के लिए मैं जो है अलग से वीडियो बना दूंगा कि कंप्यूटर साइंस के लिए जो है आपकी क्या एलिजिबिलिटी है, वहाँ पे बीएड की ज़रूरत है या नहीं, पीजी होना ज़रूरी है या नहीं, ठीक है। तो कंप्यूटर साइंस के लिए मैं अलग से बना दूंगा, बीएड और पीजी दोनों का मैं उसमें आपको बता दूंगा, ठीक है। बाकी आप क्वालिफिकेशन में देखेंगे तो आपका सी टेट जो है कहीं भी मेंशन नहीं है, ठीक है। तो सी टेट की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आपने पीजी किया हो प्लस आपने बीएड किया हो, बीएड मस्ट है, ठीक है। तो बीएड और ग्रेजुएशन, सी टेट की कोई ज़रूरत नहीं है। और अब बात करें अपीयरिंग की, जिनका जो है पीजी अपीयरिंग है, ठीक है, जिनका या तो पीजी अपीयरिंग है या जिनका जो है बीएड अपीयरिंग है, ठीक है। तो पीजी और बीएड जिनका अपीयरिंग है उनके लिए ये है कि उनका जो है फाइनल का रिजल्ट 26/12/2022 तक आ जाना चाहिए, ठीक है। 26/12/2022 तक क्या है उनका फाइनल का रिजल्ट आ जाए। अगर आपका फाइनल का रिजल्ट 26/12/2022 तक आ जाता है तो आप एलिजिबल होंगे। अगर आपका रिजल्ट नहीं आ पाता है 26/12/2022 तक फाइनल ईयर का, तो आप एलिजिबल नहीं हैं।
अब आगे देख लेते हैं एज रिलैक्सेशन का, ठीक है। तो जो आपके एससी और एसटी के हैं उनके लिए फाइव ईयर का जो है एज रिलैक्सेशन है, ठीक है। तो आपकी जो भी मैक्सिमम एज लिमिट थी उसमें आपको प्लस फाइव कर लेना है, ठीक है। तो पीआरटी के लिए हो जाएगा thirty plus five thirty five, TGT के लिए आपका हो जाएगा thirty five plus five forty, और पीजीटी के लिए हो जाएगा forty plus five forty five, ठीक है। जो आपके ओबीसी के लिए, ओबीसी के कैंडिडेट हैं उनके लिए क्या है थ्री ईयर का एज रिलैक्सेशन है, ठीक है। तो उनको प्लस थ्री कर लेना है। आपकी जो वुमन है ऑल कैटेगरी, ठीक है, केवल प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल की पोस्ट को छोड़ के, ठीक है। तो आपकी जो वुमन है ऑल कैटेगरी, उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा एज रिलैक्सेशन है, टेन ईयर का एज रिलैक्सेशन है, ठीक है। तो आप किसी भी कैटेगरी की वुमेन हो, चाहे आप ई डब्ल्यू एस हो, चाहे आप जनरल हो, चाहे आप एस सी एस टी, आप किसी भी कैटेगरी की वुमेन है तो आपके लिए जो है वो डायरेक्ट टेन ईयर का जो है एज रिलैक्सेशन है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जो भी अपर एज लिमिट है उसमें आपको प्लस टेन कर देना, ठीक है। तो पीआरटी के लिए हो जाएगी फोर्टी प्लस टेन करके, और टीजीटी के लिए हो जाएगी फोर्टी फाइव, और पीजीटी के लिए हो जाएगी फिफ्टी ईयर फीमेल के लिए, ठीक है। तो फीमेल के लिए बहुत एज रिलैक्सेशन है, ठीक है। और बाकी जो के वी एस एम्प्लॉय हैं उनके लिए कोई भी जो है एज रिलैक्सेशन का बार नहीं है, ठीक है। बाकी जो सेंट्रल सर्विस के हैं उनके लिए अलग-अलग है, जनरल के लिए five year, S C S T के लिए टेन ईयर, ओ बी सी के लिए एट ईयर, ठीक है। इसके अलावा जो personal ordinary domicile in state of Jammu and Kashmir, जो जम्मू और कश्मीर के हैं उनके लिए जो है फाइव ईयर का एज रिलैक्सेशन है, ठीक है। इसके अलावा जो पीएच वाले हैं, ठीक है, जिनको कोई डिसेबिलिटी है और उसमें जो है वुमेन भी शामिल हैं, उनको जो है इन्होंने और ज़्यादा एज रिलैक्सेशन दिया है, ठीक है। मतलब एक तो आप पीएच है, ऊपर से आपकी कोई रिजर्व कैटेगरी है, ठीक है, तो जो पीएच वाले हैं उनके लिए जो एज रिलैक्सेशन है वो एस सी एस टी के लिए पंद्रह साल, ओ बी सी के लिए है तेरह साल और जनरल के लिए है दस साल, ठीक है। तो पीएच में तो सभी के लिए एज रिलैक्सेशन है, ठीक है, इसमें वुमेन भी शामिल है, कोई अलग से नहीं है, ठीक है। तो इसमें वुमेन का भी आ जाएगा। जो एक्स सर्विसमैन हैं जनरल के उनके लिए फाइव ईयर है, जो एक्स सर्विसमैन ओबीसी के हैं उनके लिए है एट ईयर, ठीक है, three year plus five year. जो एक्स सर्विसमैन हैं एस सी एस टी के, ठीक है, उनके लिए है टेन ईयर, ठीक है। और ये केवल ग्रुप ए की पोस्ट के लिए है, ठीक है, बाकी पोस्ट के लिए नहीं है, ठीक है। तो जो ए क्लास की पोस्ट है केवल उनके लिए एज रिलैक्सेशन है। तो I hope आपके जो भी डाउट्स थे वो सारे क्लियर हो गए होंगे। इसके अलावा फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप हमसे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आप पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना।